फोटोग्राफ्स लेना आज के जमाने में कोई बड़ी बात नहीं रह गई है और आजकल आए दिन घटनाए कैमरे में कैद हो जाया करती हैं तो आज ना आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसी फोटोग्राफ्स के बारे में जने किसी हादसे से कुछ सेकंड्स पहले ही ले लिया गया था तो आईए देखते हैं ये फोटोग्राफ्स आपको थोड़ा सा मजाकिया किस्म की जरू लगेगी परंतु है नहीं दरसल ये काफी बुड़े दादू काम पर जा रहे थे तब ही इनकी नजर एक लड़की पर फिसल गई उन्हें क्या पता था कि वो लड़की फोटो शूट करवा रही थी और ये उसे देखने में इतने मगन हो गए कि सामने इस खंबे से जाटकराए इस से इनके सर पर जमकी चोट आ गई और दादा जी कोमे में चले गए इसलिए कहते हैं नजरे हटी और दुरगटना गटी दरसल ये फोटोग्राफ एक कपल की है जो की अपनी मैरेज अनवरसरी मनाने क्रूज बर गया हुआ था वहाँ पर ये दोनों ने टाइटनिक मूवी का पोज दे करके फोटोग्राफ खिचवा ही रहे थे कि तबी एक बक्षी सीधा मैडम की आँख से जाटकराया और उसकी चोच से मैडम की आँख ही चली गई मतलब एनवरसरी पर ये कैसा गिफ्ट मिल गया शाय दोनों पर मंगल भारी था अब इस फोटोग्राफ में आप इस लेडी को देख सकते हो जो की बड़े मजे से इस लेक पर खड़े होकर अपनी फोटो खिचवा रही है पर इस बात से ये एकदम बेखबर है कि उनके साथ एक चीज और है जो की फोटोग्राफ में कैद हो चुकी है और वो है ये खदरनाक मगरमच दरसल किसी को भी नहीं पता था कि ये मगर वहाँ पर मौजूद था फिर इस मगर ने इस लेडी की जान ले ली और उसके बाद जब फोटोग्राफ देखे गए तो उनमें इस मगरमच को पाया गया ये फोटोग्राफ बहुत से दर्शकों को डिस्टर्बिंग लगेगी जी हाँ दोस्तो ये फोटोग्राफ एक हंटर की है जिसने अपनी बंदूक से इस बारा सिंगे को मार डाला था फिर उसे मारने के बाद इस हंटर ने अपना कैमरा ट्राइपॉड पर रखा और खुद की फोटो लेने लग गया ये इस बाद से बिलकुल बेखबर था कि उस बारा सिंगे को मानने एक शेर भी उसका पीछा कर रहा है और इस फोटो के बाद कैमरा वही पर था पर लाश हैं एक से दो हो चुकी थी एक तो इस बिचारे जानवर की और दूसरी खुद शिकारी की तो अब अज़ो जल्दी से नंबर एक पर नंबर एक पर है रिलांडो दाकसा की ये फोटो अब ये जो फोटोग्राफ आप अपने सामने देख रहे हो ये फोटोग्राफ बेहत दिल दहला देने वाली है दरसल एक शक्स था रिलांडो दाकसा नाम से उसने एक मुझरिम के खिलाफ गवाही और सबूत पेश करके उसे जेल में डलवा दिया था फिर कुछ साल बाद जब रिलांडो अपनी फैमली के साथ किसी फंक्शन में एंजॉय कर रहा था ना तब वो मुझरिम जेल से सीधा छूटा और रिनाल्डो की जान लेने आ गया और जब रिलांडो अप एक तस्वीर ने पूरी वारदात बता दी अब दोस्त एक आखरी फोटोग्राफ भी देखी लो ये सेल्फी जॉन डो के द्वारा तब ली गई थी जब वो अपनी नाव से बाहर निकल कर पानी के बैक्राउंड में सेल्फी ले रहा था तब ही अचानक से एक शार्क पानी से बाहर निकली और जॉन का सर अपने मूँ में दवा करके ले गई जो बोट पर गिर गया वो था उसका फोन और इस पूरी वारदात को समझाती हुई उसकी ये आखरी सेल्फी तो अब आप भी भाई अपनी सेल्फी संभल कर लेना और इसी के साथ दोस्त ये था मात्रम